हेलो प्यारे बच्चों, कक्षा आठवीं गणित की प्रश्नावली 8.2 से वीडियो की शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या एक को पढ़ते हैं। एक व्यक्ति के वेतन में 10% वृद्धि होती है। यदि उसका नया वेतन एक लाख चौवन हज़ार रुपये हो तो उसका मूल वेतन ज्ञात कीजिए। हमें यहाँ पर मूल वेतन ज्ञात करना है, तो ऐसे सवालों में जो ज्ञात करना होता है उसको मान के चलते हैं। तो माना व्यक्ति का मूल वेतन, उसका हमने मूल वेतन मान लिया बराबर एक्स रुपये। अब प्रश्न के अनुसार वृद्धि, वेतन के अंदर वृद्धि कितनी हुई है, दस प्रतिशत, और वृद्धि के बाद उसका वेतन हो गया एक लाख चौवन हज़ार। तो मूल वेतन हमारे पास एक्स रुपये है, इस वेतन के अंदर दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है। वेतन के अंदर वृद्धि हो जाएगी एक्स का दस प्रतिशत, यानी एक्स गुणा दस बटे सौ। इस मूल वेतन में दस प्रतिशत वृद्धि हुई है, एक्स का दस प्रतिशत, ये हमारे पास आ जाएगा एक्स बटे, ये कट जाएगा जीरो से जीरो, एक्स बटे दस रुपये, मतलब उसके वेतन के अंदर एक्स बटे दस रुपये की वृद्धि हो गई। उसका मूल वेतन था पहले एक्स रुपये, उसमें वृद्धि हो गई एक्स बटे दस रुपये। जैसे मान लो पहले हमारा वेतन था सौ रुपये, मान के चलते हैं सौ रुपये मूल वेतन था, उसमें वृद्धि होगी दस प्रतिशत, तो वृद्धि होने के बाद उस सौ का दस प्रतिशत कितना हो जाएगा दस, तो वृद्धि उसके अंदर होगी दस रुपये। तो कुल वेतन अब कितना बन जाएगा, वेतन अब बन जाएगा सौ जमा वृद्धि, यानी सौ जमा दस। तो यहाँ पर मूल वेतन हमारा एक्स था, उसके अंदर दस प्रतिशत की वृद्धि हुई, वृद्धि होने के बाद वेतन कितना हो जाएगा एक्स जमा एक्स बटे दस, ये हो जाएगा नया वेतन। और ये नया वेतन किसके बराबर दिया हुआ हमें, एक लाख चौवन हज़ार के बराबर। इसको हम हल करेंगे, आंसर एक्स के नीचे हम एक मान लेते हैं। हल करने पर इधर लघुत्तम हमारे पास आएगा दस, भाग देंगे दस एक्स जमा दस को दस से भाग देंगे एक, एक की गुणा ऊपर एक्स से एक्स बराबर एक लाख चौवन हज़ार। आगे हल करेंगे दस एक्स और एक्स ग्यारह एक्स बटे दस, ग्यारह एक्स बटे दस बराबर हो जाएगा एक लाख चौवन हज़ार। यहाँ से हम आर पार गुणा कर देंगे, आर पार गुणा करेंगे, इसके नीचे हम एक ले लेते हैं। ग्यारह एक्स गुणा एक ग्यारह एक्स बराबर हमारे पास आएगा एक लाख चौवन हज़ार। ग्यारह एक्स बराबर एक लाख चौवन हज़ार गुणा दस। तो यहाँ से हमारे पास ग्यारह एक्स बराबर हो जाएगा, इसको हम दस से गुणा कर देंगे, एक ज़ीरो हमारे पास और लग जाएगी। और यहाँ से हमारे पास x का मान कितना हो जाएगा, ग्यारह इधर आके इससे भाग हो जाएगा बटे ग्यारह। इसको हल करेंगे। प्रश्न संख्या दो है, रविवार को 845 व्यक्ति चिड़ियाघर गए, सोमवार को केवल एक सौ उनहत्तर व्यक्ति चिड़ियाघर को गए। चिड़ियाघर की सैर करने वाले व्यक्तियों की संख्या में सोमवार को कितने प्रतिशत कमी हुई? तो यहाँ पर बच्चों प्रतिशत कमी निकालने से पहले हमें यहाँ पर कमी निकालनी हो, कितनी कमी हुई। कमी आने के बाद फिर हम निकालेंगे प्रतिशत कमी। रविवार को गए 845 व्यक्ति, सोमवार को गए एक सौ उनहत्तर व्यक्ति, एक सौ उनहत्तर। तो कितनी कमी आई? कमी के लिए हम घटाएंगे, 845 घटा एक सौ उनहत्तर, और ये हमारे पास आ जाए छः सौ छिहत्तर व्यक्ति। इतने व्यक्तियों की इसमें कमी आई है। हमें निकालनी है, हमें बतानी है प्रतिशत कमी। तो प्रतिशत कमी होती है कमी गुणा सौ बटे प्रारंभिक संख्या, यानी शुरू में कितनी संख्या थी या शुरू में कितने व्यक्ति गए थे। तो ये हमारे पास हो जाएगा, कमी थी छः सौ छिहत्तर की गुणा सौ बटे प्रारंभिक, यानी शुरू में कितने गए थे, शुरू में गए थे आठ सौ पैंतालीस, तो बटे आठ सौ पैंतालीस। इसको पाँच से काट देंगे हम, ये आ जाएगा बीस, ये पाँच से भाग करेंगे एक सौ उनहत्तर। अब ये चार पे पूरा पूरा कट जाएगा, एक सौ उनहत्तर को चार से गुणा करेंगे छः सौ छिहत्तर आएगा यहाँ पर। तो बीस गुणा चार, बीस चौके अस्सी, तो अस्सी प्रतिशत की कमी सोमवार को हुई है। प्रश्न संख्या तीन है, एक दुकानदार चौबीस सौ रुपये में अस्सी वस्तुएं खरीदता है और उन्हें सोलह प्रतिशत लाभ पर बेचता है। एक वस्तु का विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए।
बच्चों, किसी वस्तु को खरीदना कहलाता है उस वस्तु का क्रय मूल्य। क्रय मूल्य होता है जितने में कोई वस्तु खरीदी जाती है, यानी खरीदना क्या कहलाएगा, क्रय मूल्य। और विक्रय मूल्य होता है कि वस्तु को उसने कितने रुपए में बेचा। तो यहाँ पर हमें एक वस्तु का विक्रय मूल्य बताना है कि एक वस्तु कितने रुपए में उसने बेची। अस्सी वस्तुओं का क्रय मूल्य है हमारे पास दो हज़ार चार सौ रुपये, इतने रुपये में उसने वस्तुएं खरीदी हैं। अब उन्हें लाभ पर बेचता है सोलह प्रतिशत पर, यानी कि वो इन चौबीस सौ रुपये के ऊपर सोलह प्रतिशत लाभ कमाता है। तो लाभ है, लाभ प्रतिशत बराबर है सोलह। अब हमें बताना है कि लाभ सोलह प्रतिशत पर बेचता है तो कितने रुपए में बेचेगा। तो पहले हम यहाँ पर लाभ निकालेंगे, कितना लाभ उसने चौबीस सौ रुपये पर कमाया। तो यहाँ पर लाभ हो जाएगा वो है सोलह प्रतिशत, इन चौबीस सौ रुपये का सोलह प्रतिशत, क्योंकि लाभ हमेशा क्रय मूल्य पर ही मिलता है। तो यहाँ पर लाभ है हमारे पास सोलह प्रतिशत और क्रय मूल्य है चौबीस सौ, तो चौबीस सौ का का यानी गुणा सोलह प्रतिशत, सोलह बटे सौ काट देंगे इसको, गुणा कर देंगे इसको चौबीस को सोलह से, तीन सौ चौरासी रुपये इतना आ जाएगा लाभ। यानी कि उसने चौबीस सौ रुपये पर तीन सौ चौरासी रुपये लाभ कमाया। तो उसने खरीदी थी तीन दो हज़ार चार सौ में, इतना उसने उसके ऊपर लाभ कमाया। तो कितने में बेची उसने, यानी विक्रय मूल्य। तो हमारे पास विक्रय मूल्य आ जाएगा। विक्रय मूल्य इसके बराबर होता है, विक्रय मूल्य बराबर होता है क्रय मूल्य जमा लाभ। ये सूत्र होता है विक्रय मूल्य का, क्रय मूल्य जमा लाभ, ये सूत्र है। तो यहाँ से विक्रय मूल्य हो जाएगा हमारे पास, विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य जो दे रखा है दो हज़ार चार सौ जमा लाभ है तीन सौ चौरासी, ये हमारे पास बन जाएगा सत्ताईस सौ चौरासी रुपये। अब बच्चों ये हमारे पास जो विक्रय मूल्य आया है सत्ताईस सौ चौरासी रुपये, ये अस्सी वस्तुओं का विक्रय मूल्य है, क्योंकि उसने सारी वस्तुएं अस्सी की अस्सी वस्तुएं बेच करके लाभ कमाया है। तो उसको सारी वस्तुएं बेचने पर उसको सोलह प्रतिशत का लाभ हुआ था, तो उसका विक्रय मूल्य था सत्ताईस सौ चौरासी रुपये। तो ये जो विक्रय मूल्य है ये अस्सी वस्तुओं का विक्रय मूल्य है, अस्सी वस्तुओं को बेचने पर उसको इतने रुपये मिले हैं। हमें निकालना है एक वस्तु का विक्रय मूल्य, तो यहाँ से एक एक नियम से हो जाएगा, एक वस्तु का विक्रय मूल्य बराबर सत्ताईस सौ चौरासी भाग में अस्सी, और ये हमारे पास आ जाएगा। इसको हमने ऊपर नीचे भाग दे दिया सोलह से, तो सोलह से ये आएगा पाँच, सोलह पंचासी। इसको सोलह से भाग देने पर हमारे पास आ जाएगा एक सौ चौहत्तर, तो एक सौ चौहत्तर बटे पाँच। अब इसको हम भाग देंगे पाँच से तो ये हमारे पास आएगा बराबर हो जाएगा चौंतीस दशमलव आठ। तो ये हो जाएगा एक वस्तु का विक्रय मूल्य चौंतीस रुपये अस्सी पैसे। भाग यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमने इसको भाग किया एक सौ चौहत्तर को पाँच से, चौंतीस दशमलव आठ आएगा। प्रश्न संख्या चार है, एक वस्तु का मूल्य पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये था, रुपये चार सौ पचास इसकी मरम्मत पर खर्च किए गए थे। यदि उसे पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है तो उसका विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। यहाँ पर वस्तु खरीदी गई है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये में, अब उसके ऊपर मरम्मत के ऊपर साढ़े चार सौ रुपये और खर्च कर दिए हैं। तो ये मान के चला जाएगा कि जो वस्तु हमने खरीदी है वो पंद्रह पाँच सौ की नहीं बल्कि पंद्रह पाँच सौ जमा चार सौ पचास रुपये की पड़ी हमें, तो वो मानी जाएगी पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की। और अब उसको पंद्रह परसेंट लाभ पर बेच दिया है, तो हमें बताना है कि उसको कितने रुपए में बेचा गया, विक्रय मूल्य यानी कितने रुपए में उस वस्तु को बेचा गया है, तो हमें उसका विक्रय मूल्य बताना है। वस्तु का मूल्य है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये, मरम्मत पर खर्च हुए हैं चार सौ पचास रुपये। तो अब उस वस्तु का मूल्य क्या हो जाएगा? अब यानी कि मरम्मत के बाद वस्तु का मूल्य अब हो जाएगा वो पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास, इन दोनों को हमने जोड़ दिया पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये। ये मान के चले हम कि वस्तु हमने खरीदी है पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास की खरीदी है, ना कि पंद्रह हज़ार पाँच सौ की। क्यों? क्योंकि पंद्रह हज़ार पाँच सौ की खरीदने के बाद उसकी मरम्मत पर हमने चार सौ पचास रुपये और खर्च कर दिए हैं, तो वो वस्तु या उस वस्तु का जो क्रय मूल्य माना जाएगा वो माना जाएगा पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये। वो वस्तु हमें इतने रुपये में पड़ी है। अब उसको लाभ पर पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा गया है, यानी कि पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये की जो वस्तु है इसके ऊपर पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये के ऊपर पंद्रह परसेंट लाभ उसने कमाया है। तो लाभ जो प्रतिशत है वो हमारे पास है पंद्रह प्रतिशत। इस पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास रुपये के ऊपर उसने पंद्रह परसेंट लाभ कमाया है, तो लाभ कितना हो जाएगा? लाभ होगा पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास का पंद्रह प्रतिशत, यानी गुणा पंद्रह बटे सौ। इसको यहाँ से हम हल कर देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा दो हज़ार तीन सौ बानवे रुपये पचास पैसे। इतना उसने इसके ऊपर लाभ कमाया है। तो फिर उसने कितने में बेचा? इतने में उसने ख़रीदी थी पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास में ख़रीदी थी और उस पर उसने लाभ कमाया है दो हज़ार तीन सौ बानवे रुपये पचास पैसे। तो कितने में बेची? इन दोनों का जोड़, तो ये हो जाएगा विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य जमा लाभ, क्योंकि विक्रय मूल्य का सूत्र होता है क्रय मूल्य जमा लाभ। तो क्रय मूल्य है पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास और लाभ है दो हज़ार तीन सौ बानवे रुपये पचास पैसे। इन दोनों को जोड़ देंगे, ये हमारे पास आ जाएगा अठारह हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये पचास पैसे, अठारह हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये पचास पैसे। इस प्रश्न को आप बच्चों दूसरे तरीके से भी हल कर सकते हैं। हमारे पास क्रय मूल्य है, लाभ प्रतिशत है, तो विक्रय मूल्य का सूत्र होता है क्रय मूल्य गुणा सौ जमा लाभ प्रतिशत और बटे सौ, ये सूत्र होता है। तो आप सूत्र से भी डायरेक्ट इसको आप कर सकते हैं। मान रखिए यहाँ पर क्रय मूल्य है पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास गुणा सौ जमा लाभ प्रतिशत हमारे पास है पंद्रह और बटे सौ, ये हो जाएगा पंद्रह हज़ार नौ सौ पचास गुणा एक सौ पंद्रह, सौ और पंद्रह एक सौ पंद्रह बटे सौ, एक हज़ार पाँच सौ पचानवे की गुणा करेंगे एक सौ पंद्रह से, ये हमारे पास गुणा आ जाएगी एक लाख तिरासी हज़ार चार सौ पच्चीस और बटे है दस। दस को हटाएंगे यहाँ से तो एक जीरो ऊपर एक के बाद दशमलव लग जाएगा, तो अठारह चौंतीस दो, इसके बाद यहाँ लग जाएगा दशमलव, क्योंकि नीचे एक जीरो है तो इसको हम दशमलव रूप में बदलेंगे, तो एक अंक के बाद इधर से एक अंक के बाद क्या लग जाएगा दशमलव, तो इतने रुपए। तो आप इस सवाल को इस तरह भी कर सकते हैं, दो तरीके हैं आपके पास। प्रश्न संख्या पाँच है, एक वीसीआर और टीवी में से प्रत्येक को रुपये आठ हज़ार में खरीदा गया। दुकानदार को वीसीआर पर चार प्रतिशत हानि और टीवी पर आठ प्रतिशत का लाभ हुआ। इस पूरे लेन देन में लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यहाँ पर टीवी और वीसीआर दोनों को खरीदा गया आठ आठ हज़ार रुपये में, दोनों का क्रय मूल्य है समान आठ हज़ार और आठ हज़ार, यानी कुल क्रय मूल्य हो जाएगा सोलह हज़ार। अब वीसीआर पर उसने चार परसेंट की हानि हुई है और टीवी के ऊपर आठ परसेंट का लाभ हुआ है। तो मैं पूरे लेन देन के ऊपर यानी कि टीवी और वीसीआर दोनों को कितने प्रतिशत लाभ पर या हानि पर बेचा गया ये बताना है।
और उसको पूरे सौदे में कितना लाभ या हानि प्रतिशत हुआ। वीसीआर का क्रय मूल्य हो जाएगा आठ हज़ार रुपये, क्योंकि ख़रीदा गया है आठ हज़ार रुपये में तो ख़रीदना होता है क्रय मूल्य। टीवी का क्रय मूल्य भी आठ हज़ार रुपये है, तो हमारे पास कुल क्रय मूल्य हो जाएगा आठ हज़ार जमा आठ हज़ार, सोलह हज़ार। वीसीआर और टीवी दोनों सोलह हज़ार रुपये में खरीदे गए। अब उसको वीसीआर के ऊपर हानि हुई चार प्रतिशत। अब उसको वीसीआर पर चार प्रतिशत हानि हुई है, यानी कि आठ हज़ार रुपये पर उसको चार प्रतिशत की हानि हुई है। तो हम यहाँ से निकालेंगे हानि। हानि कितनी हुई? आठ हज़ार रुपये पर चार प्रतिशत, यानी आठ हज़ार का चार प्रतिशत। तो यहाँ से हमारे पास आ जाएगा ये तीन सौ बीस रुपये। इसी प्रकार उसको टीवी पर लाभ हुआ है, टीवी पर लाभ बराबर आठ प्रतिशत, तो लाभ कितना हो जाएगा? टीवी का क्रय मूल्य भी आठ हज़ार रुपये है, तो आठ हज़ार पर आठ प्रतिशत लाभ, ये हमारे पास आ जाएगा छः सौ चालीस रुपये। अब हम बारी बारी से निकालेंगे कि वीसीआर पर तीन सौ बीस रुपये की हानि होने के बाद वो कितने रुपये में उसने बेची और टीवी पर उसको 640 का लाभ होने पर उसने टीवी कितने रुपए में बेचा। तो वीसीआर का जो विक्रय मूल्य है वो हो जाएगा आठ हज़ार घटा में तीन सौ बीस, तो ये हमारे पास आ जाएगा सात हज़ार छः सौ अस्सी रुपये, क्योंकि विक्रय मूल्य होता है क्रय मूल्य घटा हानि। तो यहाँ से आठ हज़ार घटा तीन सौ बीस, उसने सात हज़ार छः सौ अस्सी रुपये में उसको बेच दिया। इसी प्रकार टीवी का विक्रय मूल्य हो जाएगा, उसने उसको आठ हज़ार रुपये में ख़रीदा था और उसके ऊपर उसको लाभ हुआ है छः सौ चालीस रुपये का, तो उसने उसको बेच दिया आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये में, क्योंकि लाभ होता है विक्रय मूल्य घटा क्रय मूल्य। तो यहाँ से हमारे पास विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा? विक्रय मूल्य हो जाएगा क्रय मूल्य जमा लाभ, क्रय मूल्य जमा लाभ आठ हज़ार छः सौ चालीस रुपये। अब दोनों का विक्रय मूल्य, क्योंकि हमें पूरे सौदे पर निकालना है, तो कुल विक्रय मूल्य या कह सकते हैं कि दोनों का, टीवी और वीसीआर दोनों का विक्रय मूल्य हो जाएगा सात हज़ार छः सौ अस्सी जमा आठ हज़ार छः सौ चालीस, ये हमारे पास आ जाएगा सोलह हज़ार तीन सौ बीस रुपये। अब देखो कुल विक्रय मूल्य हमारे पास है सोलह हज़ार तीन सौ बीस रुपये और कुल क्रय मूल्य था सोलह हज़ार रुपये, यानी कि उसने सोलह हज़ार रुपये में दोनों को ख़रीदा था और दोनों को उसने कुल मिलाकर के बेच दिया सोलह हज़ार तीन सौ बीस रुपये में। तो उसको बच्चों यहाँ से साफ साफ दिख रहा है कि उसको लाभ हुआ है। उसने ख़रीदा था सोलह हज़ार में और बेच दिया सोलह हज़ार तीन सौ बीस में, तो यहाँ से उसको क्या हुआ है? लाभ। और लाभ होता है विक्रय मूल्य घटा विक्रय मूल्य घटा क्रय मूल्य। तो यहाँ पर विक्रय मूल्य है हमारा सोलह हज़ार तीन सौ बीस और क्रय मूल्य है सोलह हज़ार, तो लाभ हो जाएगा तीन सौ बीस रुपये। और हमें निकालना है लाभ प्रतिशत। लाभ प्रतिशत, तो लाभ प्रतिशत होता है लाभ गुणा सौ, यानी तीन सौ बीस गुणा सौ बटे क्रय मूल्य। क्रय मूल्य था हमारा सोलह हज़ार। सूत्र होता है लाभ प्रतिशत बराबर लाभ गुणा सौ बटे क्रय मूल्य। तो यहाँ से हमारे पास ये आ जाएगा, इसको हम काट देंगे, बत्तीस बटे सोलह, दो से कट जाएगा, सोलह दूनी बत्तीस, दो, तो लाभ प्रतिशत हो जाएगा दो या दो प्रतिशत लाभ। ये इसका आंसर होगा।